नमस्कार, मैं हूँ डॉक्टर वाई राखी। कैसे हैं आप लोग? आप लोगों का स्वागत अभिनंदन करती हूँ। कल सुबह सवा पाँच, साढ़े पाँच बजे मैं अपने चैनल पर डॉक्टर वाई राखी एस्ट्रोलॉजर उस पर लाइव आऊँगी, आपके साथ जुड़ूँगी और वो चैनल आप सुबह ज़रूर देखिएगा। और कल दोपहर भी साढ़े तीन बजे मैं डॉक्टर वाई राखी एस्ट्रोलॉजी वाले चैनल पर ज़रूर लाइव आऊँगी। तो कल आपकी और मेरी मुलाकात दो बार होगी लाइव में। मैं बिल्कुल ठीक हूँ, स्वस्थ हूँ, जय माता दी। और मेरी मेहंदी देखिए, आपकी मेहंदी कैसी रची ज़रूर फ़ोटो भेजिएगा और अपने एक्सपीरियंसेस बताइएगा करवा चौथ के। सदा सुहागन रहें, आप खुश रहें और आपका करवा चौथ बहुत अच्छे से हो, ऐसी दिल से कामना। लेकिन आज मैं जो कहानी सुना रही हूँ वो कार्तिक की कहानी है। एक ब्राह्मण था, उसकी दो पुत्रियाँ थी। बड़ी बेटी बहुत ही बदतमीज, जिद्दी और भगवान में आस्था विश्वास ना रखने वाली थी। वहीं पर छोटी बच्ची जो थी वो सौम्य, ब्राह्मण की तरह पूजा पाठ और भगवान में आस्था रखकर लोगों की मदद मदद करने वाली, परोपकार करने वाली थी, जबकि बड़ी बेटी लालची थी। बचपन से दोनों साथ ही थी, उनकी माता नहीं थी। ब्राह्मण ने बड़ी शिद्दत से उन्हें पाला और कार्तिक आता तो छोटी बेटी पिता के साथ उठती, उसे तुलसी पूजन करते देखती, गंगा नहाते देखती, पिता की मदद करती और पिता की बहुत हेल्प करती। लेकिन ये बात देखकर बड़ी बेटी बहुत चिढ़ती और बोलती, तू भी पिताजी की तरह ड्रामेबाज है, इन सब चीज़ों से कुछ नहीं मिलता। लेकिन छोटी वाली बेटी हमेशा मुस्कुरा कर रह जाती। समय बीता, दोनों का विवाह हुआ। बड़ी वाली बेटी सुंदर थी लेकिन उसमें कोई गुण नहीं था। छोटी वाली बदसूरत थी लेकिन गुणों से भरी हुई थी। तो लड़के वाले जब भी देखने आते तो सबसे पहले बड़ी लड़की को ही पसंद करते और अवगुणों को देखना ही भूल जाते। हम भी तो अक्सर ऐसा ही करते हैं ना। बड़ी बेटी की शादी हो गई, करोड़पति घर में हुई, पति का बिजनेस ठप हो गया शादी के एक साल बाद। ना तो वो सोती थी, ना ना वो सोकर उठती थी, ना वो कोई पूजा पाठ करती थी, ना घर का काम करती थी, ना बड़ों का सास ससुर का सम्मान करती थी। घर भी गंदगी से भरा रहता था। उसका कदम रखते ही पूरा घर बर्बाद हो गया। और इधर छोटी बेटी के लिए विवाह का प्रस्ताव आया गरीब घर से। पिता ने शादी कर दी, उसका भाग्य समझकर घर पहुँची तो कार्तिक का पावन महीना शुरू हुआ। उसने कार्तिक के उस पावन महीने में स्नान करना शुरू किया। वो नहाती, स्नान करती और भगवान की बड़ी शिद्दत से पूजा करती। धीरे धीरे पति को तरक्की मिली, इंक्रीमेंट मिला, प्रमोशन मिला, अपना घर खरीदा, गाड़ी खरीदी और पति धीरे धीरे बहुत अमीर हो गया। जहाँ पर बड़ी बहन की बात की जाए, करोड़पतियों के घर गई थी, जिनके घर में घोड़ा घोड़ा गाड़ी, हाथी, बैल सब था, वो सड़क पर आ गई और अपने पति को लेकर वापस पिता के घर आ गई और ब्राह्मण ही उन दोनों को पालने पोसने लगा। वहीं पर जब छोटी बहन एक दिन एक बड़ी सी गाड़ी के अंदर रुकी और बहन ने जब उससे देखा तो उससे बोला कि ये कैसे हुआ पिताजी, ये तो ना सुंदर है ना रूपवान है और इसको इतना अच्छा पति, इतना सुंदर पति, इतनी बड़ी गाड़ी सब कैसे मिली। तो बहन ने खुद से आगे बढ़कर बताया, ये कार्तिक के महीने का असर है कि मैं पिताजी के साथ जो पूजा पाठ करती थी वो सब पुण्य मुझे शादी के बाद मिला, लेकिन उससे भी ज़्यादा असर है कि मैं संस्कारों से जुड़ी हूँ, मैं सास ससुर की इज्जत करती हूँ, मान सम्मान करती हूँ और अपनी भारतीय सभ्यता संस्कृति को जानती हूँ।
कहानी सिर्फ़ इतनी थी कि कई बार अपने कुकर्मों से किस्मत का पाया हुआ भी हम खो देते हैं और कई बार बिल्कुल ख़त्म होकर भी अच्छे कर्मों से जो हमारे पास नहीं होता वो हम पा सकते हैं। और यकीन मानिए, कार्तिक का पावन महीना ऐसा ही है। ये मैं अपने ज़िंदगी के पर्सनल एक्सपीरियंस से आपको बता रही हूँ। ऐसी कोई भी चीज़ नहीं है जो आप कार्तिक के इस पावन महीने में भगवान से मांगें नियम के साथ, लेकिन लालच के साथ नहीं। आपको उसका फल मिलना ही मिलना है। इस कार्तिक मास में सुबह उठकर जल्दी नहाने का सबसे बड़ा फल तो ये है कि भगवान आपकी मृत्यु पर आपको खुद लेने आते हैं, आपको यम लेने नहीं आते। तो कम से कम जीना तो हम सार्थक नहीं कर पाए, या हम बहुत अमीर नहीं बन पाए, या हम बहुत पढ़ाई नहीं कर पाए, या हम बहुत महल नहीं खड़े कर पाए, लेकिन अपनी मौत तो हमने डिसाइड कर ली ना कि जब हम मरे तो हमें स्वयं भगवान कृष्ण लेने आए और कम से कम दूत हमें, यमदूत हमें लेने ना आए, हमारी मौत दर्दनाक ना हो। तो कार्तिक के इस पावन महीने का पूरा फ़ायदा उठाइए माता पिता की सेवा कीजिए, उन्हें गंगा स्नान कराइए, कार्तिक स्नान कीजिए। हर रोज़ नहीं उठ सकते तो एक दिन छोड़कर एक दिन उठिए। पूरे कार्तिक में दो बार स्नान कर लीजिए, it is more than enough. और कल सुबह मिलते हैं आपके साथ, कमेंट्स में जय माता दी लिखिएगा। और कल मैं आपको फाइव मिनट स्टोरी पर करवा चौथ की कहानी सुनाऊँगी। अगर आपके यहाँ पर वो थालियाँ नहीं घूम रही या लोग बाहर नहीं जा रहे, घर में ही हैं, तो बस आप फाइव मिनट स्टोरी खोलिएगा और कहानी सुन लीजिएगा। जय माता दी।